दरहारा टेलिवीजन इस तोछ नेपाल का पर्थम परदान मंत्री भीमसेन थापा को घर भीमसेन थापा सन सत्र से पचातर अगस्ट, सन अठार से 49 अगस्ट पांच, नेपाल को दोस्रो तथा सै भंदा लामो समय सम्मक पदमा रहेका नेपाल का मुक्तियार परदान मंत्री सरह तथा राष्टिय विवति हुन, राजा रणबादुर साका हजूरिया साई सचीब भीमसेन थापा पनी संगई गये का थिये, एसे किर्टग्यत का कारण रणबादुर साले भीमसेन थापालाई नया विश्तारित सरकारमा काजी मंत्री सरह को पद को पदमा नियुक्त गरे, सन अठारसे चमा रणबादुर साको हट्या उनकई सवतेनी भाई सेरबादुर साद्वारा भाय पस्चाद भीमसेन थापाले 93 जना को हट्या गरेर स्वेम आपो मुक्तियार प्रदान मंत्री सरह को पद मा बने, बिमसेन थापाको प्रदान मंत्री कालमा नेपाल साम्राज्य को निक्कै बिष्तार भाये को थियो, एसको प्रमाण एस बाटा लगाउन सकिन छकी, तेस समयमा एस साम्राज्य को सिमाना पस्सीमा सतलज नदिर पुरवमा टिष्टा नदि सम्म पुगे को थियो, तरह सन अठारसे चौदा अठारसे शोर सम्म नेपाल बिनासकारी अंग्रेज नेपाल युद्धमा फस्यो जासको फॉल सरूप नेपाल ले सुगवली संदी गरेर आफनो एक्तियाई जमिन इस्ट इंडिया कमपनीलाई भुजावनु परेको थियो एस युद्धमा प्राजय कई कारण नेपाल मा वीटिस रेसिडेंसी को इस्ताइतो कायम भैको थियो सन अठारसे सोरमा युबा अवस्ता में राडा गिर्वाण युद्धर विक्रम सह हा को मिर्तु तथा उनको उत्तरा धिकारी राजा राजेंध्र विक्रम सह हा साने भईको कारण तथा राणी ललीत तिरपुरा शुन्दरि रणबादु सह हा की कांची शीर्मती तथा केई दर्वारिया को समर्थन केई कारण नेपाल अंगरे जुद्धमा हार भहेता पनी भीमसिन थापा स्वक्ति में रहेका थिये सन अठार से 32 मा उनको ठूलो समर्थक रानी ललिता तिरपुरा सुन्दरी को मिर्थु तथा राजा राजेंद्र विक्रम सहा युबा अवस्तमा पुगे पची भीमसिन थापा को सक्ति इस्तीर भहे को थियो मुखेतया पांडे हरु भीमसिन थापा लाई दामदर पांडे को सन अठार से चार मा भहे को हत्या को योजना कार्मान थे अनेक सड़ैंत्र र विरोधी दरवारिया हरुको गतिविदी का कारण अन्तत विमसेन थापा सन उन्नाइसे उन्नचालिस मा जेल हालिये र उनले त्याई आत्मा हत्या गरे तर उनको मिर्थु पस्चाद पनी आंतरिक कलह सांत बायनार सोको फल्सरुप राणा सासनकाल को दरहारा टेलिविजर क्या है?